दोस्तों रक्षा बंधन कत्योहार हर साल सावन माह की पूर्निमा तिथी को मनाया जाता है। शास्त्रों में ऐसा वर्नन है कि रक्षा बंधन कत्योहार भद्राकाल में भूल कर भी नहीं मनाना चाहिए। भद्राकाल में रक्षा सूत्र यानी की राखी बांधना बेहद ही अ ज़्यादा ही उल्जन की स्थिती है. दोस्तों इस बार कई लोगों का मानना है कि रक्षा बंधन 20 अगस्त को मनाना चाहिए और वही कुछ लोगों का मानना है कि 19 अगस्त को रक्षा बंधन का त्योहार मनाना शुब रहेगा. तो ऐसे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि रक्षा बंधन का त्योहार किस दिन मनाया जाए और इसकी सही तारीक क्या है? 19 अगस्त या फिर 20 अगस्त? साथ ही आज हम आपको भद्राकाल का भी समय बताएंगे क्योंकि इस बार रक्षा बंधन पर भद्राकाल का साया रहेगा. इसलिए राखी बांधने का शुब मुहूर्त आपके लिए जानना अती आवश्यक है. दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखें और आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेलना आइकॉन जरूर दबाएगा तो आएए शुरू करते हैं दोस्तों रक्षा बंधन का त्योहाद. भाए बहन के आटूट प्यार का प्रतीक है. इस दिन बहन अपने भाए की कलाई में रक्षा सूत्र यानी की राखी बांधती है और उसकी लंबी उम्र्की और स्वास्थ्य की कामना करती है और भाए भी सदा अपनी बहन की रक्षा करने का वचन देते हैं. दोस्तों आपको बता दे कि शास्त्रों में भाद्राकाल में राखी का त्योहार मनाना अशुब बताया गया है. इसलिए भूल कर भी भाद्राकाल में आप अपने भाए को राखी कभी ना बांधे. इसके पीछे एक पौरानिक कथा भी है. ऐसा कहा जाता है कि लंका पती रावन ने अपनी बहन से भाद्राकाल में ही राखी बंधवाए थी और एक वर्ष के अंदर ही उनका विनाश हो गया था. इसके अलावा भाद्रा जो कि शनिदेव की बहन है और उन्हें ब्रम्हा जी ने श्राप दिया है कि जो भी भाद्रा के समय शुब या फिर मांगलिक कार्य करेगा उसका परिनाम हमेशा ही अशुब होगा. इसलिए आप गलती से भी भाद्रा के समय रक्षा बंधन का त्योहार ना मनाएं. दोस्तों रक्षा बंधन के दिन बहने अपने भाई की कलायों पर राखी बांधती है और उनकी लंबी उम्र की कामना करती है. इसलिए इस दिन भाई बहन दोनों को स्नान आदी करके और हो सके तो नए बस्तर पहने. लेकिन याद रहे शुब हफसर पर काले कपड़े ना पहने. बस्तर पहनने के बाद मिलकर भगवान की पूजा करनी चाहिए. पूजा से पहले आप पूजा की थाली अवश्य लगा ले और उसमें रोली, चंदन, अक्षत, राखी, मिठाय आदी और एक शुधगी का दीपक भी जरूर रख ले. दीपक आप चाहे तो आटे का बना ले या माटी का या पीतल का, जिससे आप अपने भाई की आरती करेगी. दोस्तों अब आप इस पूजा की थाली को सबसे पहले भगवान को समर्पित करें. और भगवान की कलाई पर पहली राखी बांधे या मंदिर में राखी चाहे. इसके बाद आप अपने भाई को पूर्व या फिर उत्तर की और मुख करके बैठाए और बहन का मुख पश्चिम की और होना चाहिए. रक्षा बंधन पर सबसे पहले घर के मंदिर में पूजा पाठ हो जाने के बाद भगवान गनिश को राखी अवश्य बांधे और फिर अंत में भाई की कलाई के लिए थाली सजाए. फिर भाई को सबसे पहले तिलक करें. उन्हें रोली, चंदन और रक्षत लगाएं. उनके उपर थोड़े से फूल चिलके. यदि फूल आदी ना हो तो चावल चिलके और अंत में भाई की आरती करें. अब आप अपने भाई की दाई हाथ की कलाई में राखी बांधे और इ तुझे परिशान नहीं करूंगा, तुझे डांटूंगा नहीं मारूंगा नहीं तेरी हर जिद पूरी करूंगा, तेरी हर इच्छा पूरी करूंगा, मा बाप को पूरा करूंगा, पिता बनकर हर इच्छा पूरी करूंगा, मा बनकर तेरा पालन पोशन करूंगा, जितना मुझसे होगा उससे बढ़कर करूंगा और बहनों को उपहार वगेरा अवश्य भेट करें दोस्तों चलिए अब जानते हैं साल 2024 में रक्षा बंधन का त्योहार कब बनाया जाएगा दोस्तों पूर्नेमा तिथी की शुरूआत 19 अगस्त की सुबह 3 बचके 4 मिनट पर हो रही है और पूर्नेमा तिथी की समाप्ती 19 अगस्त को ही रात में 11 बचके 55 मिनट हो रही है ऐसे में उद्यातिथी के आधार पर रक्षा बंधन का त्योहार 19 अगस्त यानी सोमवार के दिन ही मनाया जाएगा इसमें कोई भी कन्फ्यूशन नहीं है रक्षा बंधन 2024 भद्रा का समय इस साल रक्षा बंधन के दिन भद्रा का साया रहेगा रक्षा बंधन पर भधरा के प्रारंब का समय सुबह में 5.53 मिनट पर है उसके बाद वो दोपहर 1.32 मिनट तक रहेगा इस भधरा का वास पाताल लोक में है हाला कि कई विद्वानों का मत है कि यदि भधरा का वास थान पाताल या फिर स्वर्ग लोक में है उसे शुब ही माना जाता है लेकिन कई शुब कार्यों में पाताल की भधरा को नजर अंदाज नहीं करते है आखिर हम हिंदू है तो हर शुब कार्य का या शुब कार्य का पालन तो भया करना ही पड़ता है किसी भी शुब या शुब कार्य को नजरंदास तो नहीं कर सकते ना दोस्तों रक्षा बंधन के शाम पंचक भी है रक्षा बंधन वाले दिन शाम के समय में पंचक भी लग रहा है पंचक शाम साथ बजे बजे से शुरू होगा और अगले दिन सुबह पाँच बजके तिरपन मिनट तक रहेगा पंचक सोमवार को लग रहा है जो राजपन चेक होगा इसको अशुब नहीं माना जाता है ये शुब होता है दोस्तों अब जानते हैं सबसे इंपोर्टेंट बात रक्षा बंधन का शुब मुहूर्थ देखिए 19 अगस्त को रक्षा बंधन का मुहूर्थ दोपहर में डेर बजे से लेकर रात 9 बज के 8 मिनट तक है उस दिन भाईयों को राखी बांधने के लिए 7 घंटे 38 मिनट तक का समय मिलेगा दोस्तों इस बात का ध्यान रहे भद्रा में राखी बांधने से हमेशा घर परिवार का विनाश ही होता है इसलिए भाई को इस समय कभी राखी ना बांधे पूरा घर परिवार कंगाल हो सकता है लनका पती रावन को इसी समय राखी बांधी गई थी इसलिए उसके पूरेकुल का विनाश हो गया समय के अनुसार ही रक्षा बंधन का त्योहार मनाना बहुती शुब और मंगलकारी रहेगा थोड़ा कठिन जरूर है लेकिन ये समय आपके भाय और आपके परिवार के लिए शुब रहने वाला है दोस्तों कई लोगों के यहां ये परमपरा होती है कि बेलोग सूर्यास्थ होने के बाद रक्षा बंधन का त्योहार आदी नहीं मनाते लेकिन रक्षा बंधन यानी राखी बांधने का मुहूर्ट 19 अगस्त को रात 9 बच के 8 मिनट तक का है तो इसमें आप सूर्यास्थ के समय भी राखी बांध सकते हैं क्योंकि इस समय शुब मुहूर्ट पढ़ रहा है और हमें मुहूर्ट की अती आवश्यक्ता होती है फिर मुहूर्ट रात में पढ़े या दिन में मुहूर्ट तो आखिर मुहूर्ट है दोस्तों मुहूर्थ पर राखी बांधने से भाई को कई लाख गुना शुब फलो की प्राप्ती होती है उसका कभी अमंगल नहीं होता ऐसी बहन का भाई जहां भी जाएगा दिन दुगनी राथ चौगुनी तरक्की ही पाएगा ऐसा भाई लाखो करुणों में खेलेगा रुद्बा, पैसा, धान, दौलत सब कुछ कमाएगा राहू दोश पित्रदोश नजर दोश मंगल दोश सब कुछ दूर रहेंगे दोस्तों और रक्षा बंधन पर भाई को काली राखी नहीं बांधना चाहिए शुब नहीं माना जाता भाई की कलाई पर हमेशा लाल रंग की राखी बांधना बहुत ही शुब और मंगलकारी माना जाता है दोस्तों और रक्षा बंधन के पावन अफसर पर उपहार में बहन को चाकू, छुरी आदी कभी नहीं देना चाहिए इससे जीवन पर नकारात्मक्ता का गहरा असर पढ़ता है ऐसे में बहन को सफेद कपड़ा भी उपहार में नहीं देना चाहिए कोई चपल आदी भी नहीं देना चाहिए उपहार में दक्षन सुंदर भेट अवश्य देना चाहिए एक प्यारी बहन ने अपने भाई को भाई बनाया भाई का दर्जा दिया तो भाई अपनी बहन के लिए इतना तो करी सकता है बड़ा सुकून और सुक मिलता है दोस्तों धर्म शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि बहन को राखी बांधने के लिए भाई के घर खुद बहन को जाना चाहिए शास्त्रों के अनुसार वेद पुरान के अनुसार ऐसा माना जाता है कि जो बहन रक्षा बंधन पर खुद नहीं जाती और भाई आता है बहन के घर तो उस बहन को दोश लग जाता है ऐसी प्रता है कि रक्षा बंधन पर खास कर रक्षा बंधन पर बहन को भाई के घर जाना चाहिए फिर भाई चाहे कही भी हो बहन को जाना चाहिए यदि भाई आपके पास नहीं है विदेश में रहता है किसी कारणवश आप भाई के पास नहीं जा सकते तो आप भाई के नाम की रक्षा बंधन की थाली एक राखी, मिठाई, अक्षत, रोली, चंदन का तिलक भगवान गनेश को अपना भाई समझ कर उनकी कलाई पर बांधे वह राखी स्वयम आपके भाई की कलाई तक पहुँच जाएगी फिर चाहे आप श्री कृष्ण के बांधे, नारायन के बांधे आप जिसके भी भक्त हैं उनकी कलाई पर बांधे वह स्वयम राखी चलकर आपके भाई की कलाई तक पहुँचेगी और ऐसी राखी मन में बांधी गई राखी सच्ची श्रद्धा से बांधी गई राखी स्वयम ईश्वर तुल्य हो जाती है रक्षा बंधन पर खाने में क्या क्या बनाना चाहिए आए जानते हैं देखिए रक्षा बंधन के समय बिना लहसुन प्यास का खाना बनाना चाहिए क्योंकि इस समय देव शक्तियां ईश्वर स्वयम धर्ती पर चलकर आते हैं वह भी अपने भक्तों से राखी बंधवाने के लिए धर्ती पर स्वयम पधारते हैं और उन्हें भोग लगाते हैं। ऐसे में जो भाई होते हैं उनके अंदर साक्षात इश्वर का उस दिन वास हो जाता है। भगवान भाई के अंदर बसते हैं। इसलिए लहसुन, प्याज, मास, मदिरा, बीवी, सिगरेट, गुटका आदी इस दिन कभी नहीं खाना चाहिए। प्याज, मिलता है तो मीठा तो जरूर बनाना चाहिए। कुछ बनाए या ना बनाए पर मीठी सेविया जरूर बनाना चाहिए और भगवान को भोग लगाना चाहिए। उसके बाद ही रक्षा बंधन का पर्व मनाना चाहिए। बड़ा ही शुब और अत्यंत दुरलब मंगलकारी माना जाता है। रसीले आलू की सबजी, गोभी की सबजी, केले की सबजी, फटे गोभी, आलू, मतर, पुलाव, पनीर, पुलाव और खीरे का राय था। आप बना सकते हैं घर में इस दिन पक्का खाना अवश्य बनाना चाहिए। इस दिन घर में तबाह नहीं चड़ाना चाहिए। अशुब माना जाता है। कड़ाई चड़ा कर पक्का खाना ही बनाए। इसे शास्त्रों के अनुसार पक्का खाना माना जाता है जो कि त्योहारों के शुप समय बनाया जाता है। इसे साक्षात इश्वर ग्रहन करते हैं। भगवान को भोग और राखी बांधने के बाद फिर उसके बाद मुहूर्त के समय भाई की कलाई पर राखी बांधने के बाद ही बहन अपना वरत तोड़ती है और बहन को एक निबाला भाई को अवश्य खिलाना चाहिए और भाई को भी बहन का वरत संपूर्ण करना चाहिए बहन को एक निबाला अवश्य खिलाएं इससे प्यार बढ़ता है और ईश्वर धेर सारा आशिरवाद देकर वापस अपने स्वर्ग लोग को चले जाते हैं कहते हैं जो बहन इस दिन भाई के लिए वरत नहीं रखती रक्षा बंधन पर ऐसे ही राखी बांधती है तो भाई की उम्र कम हो जाती है इश्वर नाराज हो जाते हैं वरत खंडित हो जाता है बहन को इस दिन वरत अवश्य रखना चाहिए क्योंकि भाई की इससे उम्र बढ़ती है प्यार बढ़ता है, ईश्वर प्रसन रहते हैं नहीं तो रक्षा बंधन का कोई लाब नहीं होगा रक्षा बंधन पर यदी शुक्रवार का दिन पर जाए तो जो लोग माता संतोशी का व्रत करते हैं तो उन्हें घर में खटा नहीं बनना चाहिए खटे पदार्थ का खाना नहीं बनाना चाहिए, खटी इमली, खटी इमली की चट्नी, पानी, पूरी, नीम्बु, आदी, खटा आम वगरा नहीं खाना चाहिए इससे माता संतोशी नाराज हो जाती है वो स्वयम धर्ती पर पधर्ती है क्योंकि शुक्रवार मा संतोशी का वार है इसलिए थोड़ा नियम जरूर मानना चाहिए संतोशी माता यदी प्यारी है तो उनका क्रोध भी अत्यंत विनाशी है लेकिन ये तो संजोग की बात है कि रक्षा बंधन पर शुक्रवार पढ़े यदी पर जाए तो थोगा सावधान हो जाए भई या हम हिंदू हैं तो धर्व शास्त्रों का पालन तो करना ही पढ़ेगा रक्षा बंधन पर एक ऐसा उपाय जो बहन यदी करती है तो उसे दुनिया की कोई भी शक्ती धनी होने से रोक नहीं पाती है यह उपाय स्वयम हमारे घर पर किया जाता है भाई को उच्छेपद की प्राप्ती होती है सरकारी नौकली हासिल होती है व्यापार यदी मंदा चल रहा हो तो दोड़ने लगता है उर्ते पक्षी की तरह व्यापार दोड़ता है भाई को कभी किसी की नजर नहीं लगती दुर घटना में उसकी मृत्यू नहीं होती इस उपाय को करने के बाद भाई बहन का प्यार अमर हो जाता है आईए जानते हैं सबसे पहले भाई को राखी बांधने के बाद अपने हाथ में कुछ रूपे लेकर मुठी बांध ले और भाई के उपर से साथ बार उतारा करे अब जो पैसे आपकी मुठी में थे उन पैसों को ले जाकर राखी खरीदे और उस खरीदी गई राखी को पीपल व्रिक्ष पर बांध दे या किसी भी धार्मिक पिड़ पर बांध दे व्रिक्ष पर तिलक करें, मीठा भोग अर्पित करें और व्रिक्ष पर राखी बांधे इससे आपकी भाई की रक्षा होगी, वो विजय प्राप्त करेगा ऐसा करने से बहन और भाई दोनों का कल्यान होगा भला होगा भाई को नजर और दोश कालसर्प, दोश पितर, दोश शनी, दोश भायन कर गरीबी का दोश कभी नहीं लगेगा यह उपाय तंत्र शास्त्र के अध्याय नंबर 83 में स्पष्ट लिखा है यदि रक्षा बंधन पर यह उपाय किया गया तो साक्षाद भाई को धनी होने से कोई नहीं रोग पाता दिन दुगनी रात चोगनी तरक्की होती है, बहन का भाय के प्रति प्रेम बना रहता है घर में इतना धन आता है कि आप संभाल भी नहीं पाएंगे यह उपाय खास कर रक्षा बंधन पर ही किया जाता है हाल में एक बार ही आता है रक्षा बंधन तो कर लो दोस्तों यह उपाई क्या पता आपका भाग्य चमक जाए क्योंकि हमें नहीं पता कब किसका भाग्य सात्वे आसमान पर चला जाए सच्चे हृदे से किया गया उपाई स्वयम इश्वर भी विफल नहीं करते और यदी एक बहन भाई के लिए यह उपाई करे तो स्वयम इश्वर भी इस उपाई को खाली नहीं जाने देते क्योंकि इसमें एक बहन का हाथ है उसका प्यार है, ममता है, भाई के प्रती सच्ची आस्था है और इसी आस्था को देखते हुए इश्वर इस उपाई को सफल बनाते है दोस्तो सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिखे जै माता दी रक्षा बंधन की हार्दिक शुब कामनाए